नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि इस वक्त Bollywood का हाल जो है काफी ज्यादा बेहाल है। लगातार जो Bollywood की फिल्में हैं उसे Boycott किया जा रहा है और बुरी तरह वो पिटती हुई नजर आ रही है। और इसी बीच इस वक्त taapsee pannu का एक और वीडियो, taapsee pannu और उनके जो है डायरेक्टर anurag kashyap का एक वीडियो सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें जो है taapsee pannu अब Boycott ट्रेंड से परेशान हो गई है। वही taapsee pannu जो ये कह रही थी कि मुझे Boycott होना है, मेरी फिल्म को भी Boycott करिए, लोगों से रिक्वेस्ट कर रही थी जनता से, वो अब Boycott ट्रेंड से परेशान हो गई है क्योंकि उनकी फिल्में फ्लॉप हो गई है। अब ऐसे में आ, क्या है पूरा माजरा, क्यों इनके सुर बदल गए हैं, इसके बारे में आइए जरा विस्तार से बात कर लेते हैं। ऐसे में आपको बता दें, हाल ही फिलहाल में taapsee pannu की फिल्म Dobaaraa आई थी और Dobaaraa को देखने के लिए जो है लगातार वो प्रमोशन कर रही थी, लगातार लोगों को कह रही थी, अपील कर रही थी कि जाइए जाके बात करिए, जो है लगातार कह रही थी कि जाइए जाकर फिल्म को देखिए, फिल्म अच्छी हुई है। लेकिन उस दौरान जहां पर प्रमोशन कर रही थी उसी वक्त उनका एक बयान जब बड़ा जो है वायरल हुआ था, जिसमें taapsee pannu ये कहती नजर आ रही थी कि Boycott हमें भी करिए क्योंकि आज के वक्त में सारी फिल्म Boycott हो रही है। और ये जब बोल रही थी तो वो बहुत ही मजाक के लहजे में बोल रही थी कि आज के वक्त में सारी फिल्में ही Boycott होती रहती है, सारी फिल्मों को ही Boycott किया जाता है, अगर हमें Boycott नहीं किया जाएगा तो फिर हमें बुरा लगेगा, हमारी फिल्म को प्लीज Boycott करिए, हम भी ट्रेंड करना चाहते हैं। anurag kashyap ने कहा था कि मैं चाहता हूं कि मुझे भी कोई Boycott करे ताकि मैं Twitter में ट्रेंड करता हुआ नजर आऊं। तो ये Boycott इन्हें करवाने का काफी ज्यादा शौक था और अब ये कह रही हैं कि अब अगर जरूरत, उन्होंने फिर कहा अभी सोशल मीडिया पे जो वीडियो वायरल हो रहा है क्योंकि उनकी फिल्म Dobaaraa आई और पहले दिन कई सारे शोज कैंसिल हुए क्योंकि लोग फिल्म को देखने ही नहीं गए। लोग सोशल मीडिया पर ये कमेंट करते नजर आए कि आपकी दिली ख्वाहिश थी कि आपके फिल्म को Boycott किया जाए तो हम आपकी ख्वाहिश को पूरा करेंगे और हम आपके फिल्म को Boycott करेंगे जैसा कि आप चाहती थी। तो अब उनके फिल्म को जब Boycott किया गया, उनके फिल्म कुछ कमाल नहीं कर पाई, बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह पिट गई। अब उनके बयान जो है कुछ इस तरह आ रहे हैं कि उन्होंने कहा कि मैरी कॉम फिल्म का एक बयान जो है एक डायलॉग है जिसमें कहा गया था कि इतना भी मत डराओ कि डर खत्म हो जाए, और इसी वजह से अब ये हर फिल्म को Boycott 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 करने लगे हैं। तो ये एक तरह से अगर हर फिल्म को आप Boycott करिएगा तो ये मजाक बन जाता है, यानी यूं कहिए कि मजाक बन चुका है। तो इसी तरीके से Boycott नहीं हुआ है, जो है Boycott आप लोग कर रहे हैं, मतलब आपकी वैल्यू ही नहीं है, आप मैटर ही नहीं करते हैं। उन्होंने कहा कि ट्रोल्स इस तरीके से जो है इस तरीके से किसी को इतना मत डराओ, लेकिन मुझे लगता है कि अब ऐसा हो चुका है कि बहुत नीचे आ गई है सारी चीज़ें। हमने बहुत बुरा देखा, हमने देखा है किस तरीके से लोग हमें टारगेट करते हैं वर्स्ट पॉसिबल वे में, और उनको लगता है कि ठीक है क्योंकि हम कॉन्स्टेंटली चीज़ों को सह रहे हैं, लेकिन एग्जाम्पल अगर हर किसी को Boycott करेंगे तो ये एक मजाक बन जाएगा और वो मजाक बन गया है। उन्होंने कहा कि अब तो सब Boycott है भाई, मतलब हमें बुरा लगता है अगर जो है हमें अलग फील होगा। Boycott नहीं हुआ तो फिर जो है जो है बुरा फील होता है कि यार लोगों ने तो हमें इग्नोर कर दिया, हमें Boycott ही नहीं किया गया। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से जो इनके सुर है बदल गए हैं। Taapsee Pannu के एटीट्यूड के लिए कई बार वो ट्रोल हो चुकी है, उनका जिस तरीके का लहजा है मीडिया के साथ उसके लिए भी कई बार ट्रोल हो चुकी है। लोग यही बोलते रहते हैं कि इनकी फिल्म फ्लॉप हो रही है लेकिन इनका जो एटीट्यूड है वो कम होने का नाम नहीं ले रहा है। बहुत ही एरोगेंस है इनके अंदर, बहुत ही एरोगेंटली बिहेव करती है, बहुत ही एरोगेंटली बात करती है। और अब जिस तरीके से सोशल मीडिया पर इनका वीडियो दे निकल कर सामने आ रहा है, इससे ये बात तो समझ आ गई है कि Taapsee Pannu जो है उनका भी सुर जो है सिचुएशन के हिसाब से बदलता रहता है। यही नहीं, आपको बता दें कि सोशल मीडिया पर यह भी कहा जा रहा है कि Taapsee Pannu ने रिकॉर्ड कायम किया है, वो भी एक के बाद एक फ्लॉप फिल्में देने का। यही नहीं, इस वीडियो को जिसने साझा किया ऋषि बागरी, उन्हें लिखा कि आपके फिल्मों को जो क्या है किसी ने इस तरीके से Boycott भी नहीं किया, लेकिन फिर भी वो बॉक्स ऑफिस पर कुछ नहीं कर पाई। उन्होंने सात एक के बाद एक फ्लॉप फिल्में दी है और रीजन है पुअर कंटेंट और उनका एरोगेंट बिहेवियर, वो भी सोशल मीडिया पर। अब इस वीडियो पर जो प्रतिक्रिया है वो भी समझ लीजिए। इससे जो है, इसे लेकर एक सोशल मीडिया हैंडल जो है जिसका नाम आपको बता दें कि तारका शस्त्र है, उन्होंने लिखा है कि इससे बुरा कुछ नहीं हो सकता है जब लोग आपके प्रोडक्ट को Boycott करें और आप उसको अपने ही एड में इंडोर्स करो। आपने जितना एड से कमाए, इंडोर्समेंट से कमाया है, उतना ही आप मूवी से भी कमा रहे हैं। मूवीज वहां पर आपको बस रेलिवेंट जो है रिलेवेंट इंडस्ट्री में रखने के लिए है। तो उसके बाद जो है इसके बाद एक और व्यक्ति ने जो है शैलेंद्र मिश्र ने भी ट्वीट किया है। उन्होंने लिखा है कि इनको पता नहीं है कि नेक्स्ट स्टेप ये होगा कि बहुत ही इरेलीवेंट बन जाएंगी और इनकी जगह पर कोई और इनका जो है प्लेस ले लेगा, क्योंकि एक के बाद एक फ्लॉप देने के इन्होंने जो है टारगेट सेट किया है और एक के बाद एक फ्लॉप दे रही है। उसके बाद बता दें कि लोग उनके लाइफस्टाइल पे भी कमेंट कर रहे हैं कि एक के बाद एक फ्लॉप मूवीज देख रही है, जो मूवी है वो दे रही है और उसके बाद भी उनके लेविश लाइफस्टाइल जो है वो ख़त्म नहीं हो रहा। तो ये भी अब एक मुद्दा है कि आखिर उनके लेविश लाइफस्टाइल को आखिर कौन फंड कर रहा है। ये मूवी की फीस तो है नहीं, अदर भी सोर्स ऑफ इनकम भी जो है उनको मिल रही है, जो कि अब आने वाले वक्त में एक्सपोज हो जाएगी, क्योंकि जिस तरीके से एक के बाद एक आठ फिल्में ये फ्लॉप फिल्में दे रही हैं, फ्लॉप फिल्मों का जो इन्होंने टारगेट बनाकर रखा है, ऐसे में इनके जो लेविश लाइफस्टाइल है वो किस तरीके से चल रहा है। चढ़ने के लिए अच्छी गाड़ी, घर, मेकअप प्रोडक्ट्स, आर्ट, मतलब इस तरीके से इतने सारे बॉडीगार्ड्स और सारी जो एक लेविश लाइफस्टाइल है ये कैसे वो जी रही है। उसके बाद आपको बता दें कि एक और व्यक्ति ने लिखा कि उन्हें Boycott कॉल को जस्टिफाई करना पड़ेगा, वो Boycott को जस्टिफाई कर रही है अपनी फेलियर की वजह से, जबकि उनकी खुद की एक्टिंग, उनका खुद का पुअर कंटेंट रीजन है उनकी फिल्म का फ्लॉप होने के लिए, ना कि उनका जो है Boycott कॉल जो है वो रीजन है। तो साफ तौर पर उनकी फिल्म में अगर फ्लॉप हो रही है तो उसके पीछे का कारण जो है Boycott ही है। कुछ लोग जो है इसे लेकर उन्हें काफ़ी जो है ट्रेंड जो है इसे लेकर ट्वीट कर रहे हैं, बोल रहे हैं इनकी फ़िल्मों को तो इस तरीके से Boycott भी नहीं किया गया जिस तरीके से laal singh chaddha को किया गया, फिर भी इनकी फ़िल्म फ्लॉप हो गई। लेकिन अब ये फ्लॉप का टिकरा किसके सिर पे फोड़े, तो ये फ्लॉप का टिकरा ये Boycott के ऊपर जो है फिर रहे हैं। अब देखिए, अब कंपैरिजन देख लीजिए कि पहले उनका बयान कुछ और थे, फिर इनकी फिल्म फ्लॉप हो गई, फिर इनका जो बयान है वो फिर बदल गया है। तो एक कंपैरेटिवली आप देखेंगे तो इनके बयान जो है बदलते रहते हैं। अब लोग ये कह रहे हैं कि आपने बड़ी रिक्वेस्ट की थी कि आपके फिल्म को जो है Boycott किया जाए, तो आपकी रिक्वेस्ट को हम ज़रूर मानेंगे और आपकी फिल्म को हम ज़रूर जो है Boycott करेंगे। उन्होंने कहा था कि हमारी फिल्म को Boycott करिए, फ्लॉप हो गई मूवी। तो साफ तौर पर आपको बता दें कि सवाल जो है यहीं पे अटका हुआ है। लोग अब बोल रहे हैं कि anurag kashyap जो है एक अब्यूजिव वर्ड भी चलाते हैं, एक डिक्शनरी अपने साथ भी कैरी करते हैं जिसमें इस तरीके की स्लैंग होती है। और उसके बाद जो है लोग ट्रोल्स भी सवाल उठा रहे हैं कि इतनी सारी फ्लॉप फिल्में दे रहे हैं वो, उसके बाद भी इतना अच्छा सा लाइफस्टाइल कैसे मेंटेन करिए। तो साफ तौर पर एक बार फिर से taapsee pannu का जो एरोगेंट बिहेवियर है वो देखने के लिए मिला। एक बार फिर से एक एरोगेंट बिहेवियर जिसके लिए वो जानी जाती हैं, जिसके वजह से जो कमेंट करती रहती हैं, उसे लेकर ही एक बार फिर से सवाल उठाए जा रहे हैं। तो साफ तौर पर taapsee pannu जो एक बार फिर से ट्रोल हो रही है, एक बार फिर से सोशल मीडिया फिर से उनका वीडियो जो है वायरल हो रहा है। तो पहले खुद की फिल्मों को जो है Boycott bollywood पर बोलते हुए कहा कि मेरी फिल्मों को जो है आप भी Boycott करिएगा। अब उनके बयान जो है बदल गए हैं, अब वो परेशान हो गई है Boycott आंसर। तो ये है Bollywood की बदलती दुनिया जो हर पल जो है अपने अकॉर्डिंगली और अपने फिल्म के अकॉर्डिंगली बदलती रहती है। तो ऐसे में हमने आपको पूरा मामला बड़े विस्तार से बताया कि पूरा मुद्दा क्या है, और अब इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करें।